और मेरा sanatan आपका बहुत बहुत स्वागत है इस नई वीडियो के अंदर, जहाँ पर हम बात करें RRR movie के बारे में। अब ये जो मूवी आई थी यार, ये बहुत ही ज़्यादा स्पेशल रही, चाहे आपके लिए चाहे पूरे इंटरनेशनल मीडिया के लिए। अब जो भारत का सिनेमा है, शायद पिछले कई सालों में मुझे तो याद नहीं कि किसको इतने सारे अवार्ड्स मिले थे। 148 से ज़्यादा नॉमिनेशंस और इसके अंदर से 53 अवार्ड्स फंक्शंस में गई ये मूवी, और वहाँ पर भी 38 अवार्ड इसने जीते, और जो अपने आप में ही एक रिकॉर्ड बन गया Indian cinema के लिए। अब इस मूवी में हर चीज़ थी जो कि किसी ना किसी को पसंद आई, चाहे किसी को इसका नाटू नाटू गाना पसंद आया जिसके लिए इसको अवार्ड्स मिले, चाहे किसी को इसके बीच की जो बॉन्डिंग थी दोनों की वो पसंद आई, किसी को इसकी स्टोरी लाइन पसंद आई, किसी को इसके एक्शंस पसंद आए, किसी को डायरेक्टर का विजन पसंद आया। बट जो मुझे सबसे ज़्यादा इसमें पसंद आया वो था हमारा इतिहास से कनेक्शन। जी आपने बिल्कुल सही सुना, इसके अंदर डायरेक्ट और इनडायरेक्ट रेफरेंसेस थे Ramayan और Mahabharat से। और क्योंकि ये मूवी दोबारा रिलीज हो रही है भारत के अंदर 3 मार्च को, तो होली का ऐसा टाइम है जो फैमिली मूवी को देखना चाहते हो तो ये वाली मूवी देख सकते हो। और जब ये सारी चीज़ें आपको समझ आएंगी कि कैसे राजामौली जी ने इसको बहुत ही खूबसूरती से इस मूवी के अंदर पिरोया है, तो जो आपके मन में उनका रिस्पेक्ट है वो और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो मैं आपको सबसे पहले Ramayan से रिलेटेड चीज़ें बताऊंगा जो इस मूवी के अंदर दिखाई गई हैं। तो इस मूवी के अंदर दो मेन कैरेक्टर्स हैं, एक अल्लूरी सीताराम राजू जिनका नाम है राम और एक कोमाराम भीम। और एक मूवी देखते ही आपको इतना तो समझ आ गया कि जो Ram Charan जी का कैरेक्टर उनको श्री राम जैसे जैसा दिखाया है और जो Jr NTR को हनुमान जी जैसा दिखाया है। तो ये तो सभी को पता होगा कि श्री राम जी को वनवास किस लिए मिला था, उनके पिता के वचनों के कारण। और मूवी के अंदर भी जो राम का कैरेक्टर होता है, उनके पिताजी उनको एक वचन देते हैं कि तुमको अपने गांव वालों के लिए अस्त्रों की कमी पूरी करनी होगी ताकि तुम लोग अंग्रेजों से लड़ सको। और मूवी के अंदर भी राम अपनी मातृभूमि को छोड़ के जाते हैं, जैसे श्री राम जी अयोध्या को छोड़ के गए थे। और Ramayan के अंदर भी चाहे आप कुछ भी रीजन बताओ, बट जब श्री राम जी वन वन भटकते हैं और ऋषि और महर्षियों से ज्ञान प्राप्त करते हैं तो उनको वहां पर अस्त्र भी मिलते हैं जिनका प्रयोग वो रावण के विरुद्ध करते हैं और विजय को प्राप्त करते हैं। तो यहाँ पर भी एक तरह की सिमिलैरिटी मुझे तो मिलती है, आप कमेंट करके बताना कि मैं सही हूँ या फिर गलत। और हमारे दूसरे कैरेक्टर कोमाराम भीम, जिनको हनुमान जी जैसा दिखाया है, और उनके एक गांव की बच्ची को अंग्रेज उठा के ले जाते हैं जिसको आप एक तरह से रावण समझ सकते हैं, और बच्ची को माता सीता, और उसको बचाने के लिए हनुमान जी ढूंढते हुए पहुंच जाते हैं लंका। और मूवी के अंदर भी कोमाराम भीम उस बच्ची को बचाने के लिए किसी न किसी तरह उस बच्ची तक पहुंच जाते हैं। और जैसे श्री राम जी ने अपनी अंगूठी दी थी ताकि वो पहचान सके कि वो कौन है, वैसे ही वो जैनी के हाथों एक कड़ा भी भिजवाते हैं जिसको देख के वो समझ जाती है कि ये किसने भेजा है। मूवी के अंदर जो लीड कैरेक्टर है उनको फायर और वाटर से रिप्रेजेंट करा गया है। अब श्री राम जी हैं सूर्यवंशी यानी कि फायर, और जो हनुमान जी हैं वो महादेव के अंश अवतार हैं और वो धारण करते हैं चांद जो कि शीतलता को दिखाता है यानी वाटर। पूरी मूवी के अंदर ये दोनों की दोस्ती की बहुत बातें हुई, बट आपको ये पता है कि दोनों ही एक दूसरे के खून के प्यासे होते हैं। अब इनके इस रिलेशन को देख के मुझे याद आया Ramayan के दो भाई महाराजा बाली और सुग्रीव, जो कि वैसे तो भाई थे और आपस में उनको बहुत ही स्नेह भी था, बट एक छोटी सी मिसअंडरस्टैंडिंग के कारण एक दूसरे की खून के प्यासे बन गए थे। अब Ramayan में जब हनुमान जी माता सीता का पता लगाने जाते हैं लंका के अंदर, तो अपना रूप बदल के जाते हैं। वैसे ही भीम अपना गोंड जाति के होने के बावजूद अपना एक मुस्लिम का अटायर पहन के जाता है ताकि वो उनके बीच में रह सके और अपनी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर सके।
अब Ramayan में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कैरेक्टर जो वॉर में निभाया था वो था विभीषण जी ने, क्योंकि अगर वो नहीं होते तो लंका के जितने राज थे वो कभी नहीं खुलते और रावण को मारना बहुत ही मुश्किल हो जाता। और मूवी के अंदर भी एक ऐसा कैरेक्टर है जो विभीषण की तरह मुझे इसमें लगा, जो थी जेनी, क्योंकि उसने ही सारे राज खोले कि कैसे एंट्री होती है, कहाँ कहाँ पर कौन से गार्ड्स हैं, रूम्स कैसे हैं इसके अंदर, और उसका भी एक पॉजिटिव माइंडसेट था इंडियंस को लेके, और उसको भी पता था कि ये लोग गलत कर रहे हैं यहाँ पर अत्याचार करके। और अगर जेनी नहीं होती तो उनको कभी नहीं पता चलता कि भीम को कि वो जो बच्ची है वो वहाँ पर है और वहाँ पर एंट्री कैसे लेनी है। और जब भीम जेनी को एक कड़ा भिजवाते बच्ची को दिखाने के लिए ताकि वो पहचान जाए, तो ये बिल्कुल वैसा ही जैसे अशोक वाटिका में माता सीता को अंगूठी दिखाई थी ताकि वो पहचान सके कि ये किसने भेजी है, वैसी बच्ची को भी पता चल जाता है कि ये उसके गाँव से ही आई है और अब उसको बचाने वाले आ रहे हैं। आपको इंटरोगेशन का एक सीन याद होगा जहां पर Ram Charan लच्छू को पकड़ लेता है जो कि भीम का एक दोस्त था, और उसे पूछताछ करता है कि तुम्हारा जो सरगना है, जो तुम्हारा लीडर है, उसका पता बताओ वरना मैं तुमको मार दूंगा। पर वहीं लच्छू जो चकमा देके उसको एक सांप से कटवा देता है और बोलता है कि जो इसका तोड़ है अंग्रेजों के पास भी नहीं होगा। अब इस सीन में आप सोचोगे तो कुछ भी Ramayan से रिलेटेड आपको नहीं लगेगा, परंतु अगर मैं आपको एक कथा सुनाऊंगा Ramayan से तो आपको सब समझ में आ जाएगा। अभी कथा है Ramayan के युद्ध कांड की, जहां पर महारथी इंद्रजीत अपने बाणों की वर्षा से श्री राम जी की सेना का विध्वंस कर रहा था और तभी उसने एक ऐसा अस्त्र चलाया जिसका तोड़ किसी के पास नहीं था, नागपाश। और उस नागपाश में दोनों भाई भ्राता श्री लक्ष्मण और श्री राम जी बंध के रह गए। और गेस what, वहां पर भी उनकी रक्षा किसने करी थी? हमारे बजरंगबली जी ने। वो गए थे और वहां से संजीवनी बूटी लेके आए थे और वहां पर उनकी जीवन की रक्षा करी थी। और मूवी के अंदर भी आपने देखा होगा सेम ही हुआ था, क्योंकि इसकी जो दवाई थी वो किसी के पास नहीं थी, तो वहां पर भीम ने ही उनके जीवन की रक्षा करी थी और वो कैसे महादेव की भस्म से और जड़ी बूटियों को मिला के उनका जीवन रक्षण करा था। तो कमेंट करो जय बजरंगबली। अब इसके बाद मूवी के अंदर का सबसे ज्यादा आइकॉनिक सीन आता है जहां पर भीम अपना ट्रक लेके अंदर घुस जाता है और सारे जानवरों से वहां पर अटैक करवा देता है। अब ये सिमिलर है Ramayan से, जहां पर श्री राम जी की सहायता करने के लिए सारे जीव जंतु आ गए थे, जैसे कि एक गिलहरी जो कि राम सेतु बनाने के लिए वहां पर एक छोटा सा कंकड़ लेके आई। इसे कहा जाता है गिलहरी प्रयास, यानी कि अपनी तरफ से छोटा से छोटा काम करना एक बड़े गोल को अचीव करने के लिए। तो आप भी लाइक शेयर और कमेंट कर दीजिए ताकि ये वीडियो ज्यादा लोगों तक पहुंच सके। और इसी आइकॉनिक सीन के बाद जब भीम को राम पकड़ लेता है तो उसको एक जगह बांध के काफ़ी मारता है, बट उसको कुछ भी असर नहीं होता, वो मतलब एक तरह से सरेंडर नहीं करता। अब इसके पीछे भी ना एक बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग स्टोरी है और इस वाली डिटेल को फाइंड आउट करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल था। तो रावण के अंत के बाद जब काफ़ी समय बीत जाता है तो महर्षि नारद को मन में एक सवाल आता है कि जो राम का नाम बड़ा है या श्री राम जी खुद। तो कई सारे महर्षि और ऋषि एक सभा करते हैं जहाँ पर वो ये बात करते हैं कि कौन बड़ा है। तो अंत में यही आता है कि यार श्री राम जी ही बड़े हो सकते हैं, नाम कैसे बड़ा हो सकता है किसी का। और उस टाइम भी नारद जी ही होते हैं जो कहते हैं कि श्री राम जी का नाम उनसे ज्यादा बड़ा है। और जब सभा खत्म करके सारे ऋषि महर्षि जा रहे होते हैं तो हनुमान जी ये कहते हैं कि तुम सबको प्रणाम करो बट विश्वामित्र जी को नहीं करना क्योंकि वो एक राजा है। अब ये देख के विश्वामित्र जी को थोड़ा अचंभा तो होता है पर वो इस पर ज्यादा ध्यान नहीं देते। पर नारद मुनि जी जाके ये बात उनको बताते विश्वामित्र को कि आपका यहाँ पर कैसे अपमान हुआ है और आपको इसका दंड हनुमान जी को देना चाहिए। तभी विश्वामित्र जी कहते हैं श्री राम जी को कि तुम हनुमान को दंड दो क्योंकि तुम एक राजा हो। अब गुरु आज्ञा कौन ही टाल सकता, तो श्री राम जी ने भी तय किया कि वो ही हनुमान जी को दंड देंगे। अब ये देखिए हनुमान जी का भी हृदय टूट गया कि यार वो कैसे अपने ही प्रभु का अपमान कर सकते हैं और वो वहां पर बैठ गए। पर नारद जी ने बोला कि आप सिर्फ राम नाम का जप कीजिए और आपको कुछ भी नहीं होगा। और वैसा ही हुआ, जब भी श्री राम जी उन पर आक्रमण करते तो राम नाम की शक्ति से वो बिल्कुल सेफ रहे। तो यहाँ पर एक तरह का इन्फॉर्मेशन है कलयुग के लिए कि कलयुग के अंदर जो राम का नाम बड़ा होगा, आपने सुना होगा कि भजन कीर्तन में ही शक्ति है और सिर्फ भगवान के नाम लेने से ही आपके पाप धुल जाते हैं। अब हम लोग सेम लॉजिक अप्लाई करते हैं मूवी के अंदर। तो मूवी के अंदर श्री राम जी दंड दे रहे हैं हनुमान को, और ये कहा किसने, उनके लीडर जो कि उस टाइम पे अंग्रेज थे। और जब राम जी उनको अटैक कर रहे हैं तो आपने देखा होगा कि उनको दर्द हो रहा है, बट एक तरह से उनका सरेंडर नहीं कर रहे वो। और वहां पर एक तरह का गाना भी गाते हैं और आपने देखा होगा कि उनकी गाल पे एक पत्ती भी छू के जाती है, हवा का एक तरह का अलग से मेटाफर दिखाया गया जो कि पवन पुत्र है वो, और उनको किसी भी तरह का दर्द नहीं हो रहा है इस मूवी में। तो ये एक तरह का सिंबलिक है कि कैसे उनकी रक्षा राम नाम ने करी। तो मूवी में ये डिटेल फाइंड आउट करना बहुत ही ज्यादा मुश्किल है, मुझे नहीं पता है राजामौली ने कैसे करा। तो वीडियो की स्टार्टिंग से मैं बता रहा हूँ कि जो छोटी बच्ची है वो भी एक तरह की माता सीता ही है। अगर आपने Ramayan देखी है, पढ़ी है, तो आपको ये पता होगा कि जब ये माता सीता का अपहरण होने वाला था तो उससे पहले उनको पता था कि रावण आने वाला है। इसी वजह से श्री राम जी ने माता सीता को अग्निदेव को सौंप दिया था और वहां पर एक छाया के रूप में माता सीता थी और उसी छाया को रावण अपने साथ लंका ले गया था। और वैसा ही मूवी के अंदर भी हुआ था, जहां पर माता सीता हमेशा से ही स्वतंत्र थी, परंतु जो शैडो थी उसको ही कैप्चर करके अंग्रेज अपने साथ ले गए थे और बाहर माता सीता श्री राम जी की राह देख रही थी कि वो कब आएंगे। तो महाभारत से सबसे पहले चीज लगी थी वो थी अज्ञातवास की। जैसे अज्ञातवास के अंदर सारे पांडव जो रूप बदल के रह रहे होते हैं एनिमी के देश में भी, चाहे वो कहीं पर भी हो, वैसे यहाँ पर भी जो भीम थे और जो राम थे दोनों ही अपना रूप बदल के रह रहे थे। और जैसे अर्जुन श्री कृष्ण जी की गाइडेंस के बिना वो युद्ध नहीं जीत सकते थे, वैसे यहाँ पर भी जो भीम थे वो भी राम के डायरेक्ट गाइडेंस में थे कि क्या करना है, कैसे करना है। और उसके बाद जब राम को पुलिस वाले पकड़ लेते हैं तो एक श्लोक बोलते हैं मूवी के अंदर जो कि भगवत गीता से लिया गया है, अध्याय दो श्लोक सैंतालीस, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन मा कर्म फल हेतुर्भू मा ते संगोष्टु कर्मणि। और ये श्लोक काफ़ी ज़्यादा फेमस है, आपने कहीं ना कहीं सुना ही होगा। इसका अर्थ है कि जो भी आपका कर्म होता है उसका जो फल होता है आप पे उसका अधिकार नहीं होता। आप सिर्फ कर्म करो, फल की चिंता मत करो, उसे आसक्ति मत रखो कि यार फल क्या होगा, सिर्फ उसको सोचते रहो और कर्म करना भूल जाओ। और अगर आप चाहते हैं कि ऐसी वीडियोज़ और आएँ तो प्लीज़ हमारा सपोर्ट कीजिए फाइनेंशियल।